हेलो दोस्तों, good morning, welcome to my new blog. सभी दोस्तों को नमस्कार, सुप्रभात। दोस्तों प्रातः हो चुकी है, प्रातः का बज चुका है आठ। अल्मोड़ा में कंटिन्यू बारिश है चौबीस घंटे से और बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। सभी लोग घरों में दुबके हुए हैं, इसलिए दोस्तों ठंडा काफ़ी बढ़ चुका है। हमने जो है फुल बाजू की टी शर्टें निकाल ली है, बाहर जाने में तो जैकेट ही पहननी पड़ रही है, इतना ठंडा हो चुका है। दोस्तों आप सभी लोगों के प्रश्न थे कि सर Books की वीडियो दीजिए, Books की वीडियो दीजिए, तो मैं आज आपके लिए Books की शानदार वीडियो लेकर के आया हूँ। आप कॉपी पेन निकाल करके बैठ जाएं, नोट करना शुरू कर दें। मैं आप, आपको उत्तराखंड Uksssc और UKPSC से संबंधित जितने भी एग्जाम हैं उन एग्जामों के संबंध में आपको Books नोट कराने वाला हूं। यहां तक कि सेंट्रल के एग्जाम भी है ना, उसके संबंध में बुक आपको नोट कराऊंगा। Books के वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बताने वाला हूं। दोस्तों मुझे ये बताइए, आप लोग कितने घंटे की प्रैक्टिस कर रहे हैं एग्जाम के लिए, कितने घंटे पढ़ रहे हैं और आप फिजिकल की क्या प्रैक्टिस कर रहे हैं? क्योंकि ये मेरा वीडियो देने का फ़ायदा तभी है जब आप उन चीज़ों को फॉलो करेंगे। मेरा विश्वास है आप लोग कर रहे होंगे और कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। और वीडियो अच्छी लगेगी ना, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें, सभी को शेयर कर दें और लाइक करें। और जो पहली बार चैनल पे दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें, क्योंकि भर्ती बहुत लंबी चलने वाली है। मैं आपके लिए वीडियो देते रहता हूं पर डे, नियमित रूप से मेरी एक वीडियो आती ही आती है, चाहे वो किसी भी चीज़ की आए। लेकिन आज मैं, आजकल मैं आपके पीछे लगा हुआ हूँ, तो भर्ती से संबंधित ही वीडियो आएगी, तो आप सब्सक्राइब जरूर कर दें। आपको नए नए कंटेंट और नए नए एनर्जी आपको मिलने वाली है। आपके जो भी क्वेश्चन होंगे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के मुझे भेजें, मैं आपको तत्काल रिप्लाई करने की कोशिश करता हूं। किसी कारण व्यस्त हो गया तो नहीं कर पाता हूं, लेकिन बाद में दे ही देता हूं। अगर किसी का आंसर नहीं दिया हो तो आप मुझे बता सकते हैं। आज जो Books की वीडियो दूंगा ना, इस Books की वीडियो आप अच्छे से देखें दोस्तों। स्किप करेंगे ना, आपका कुछ न कुछ मटेरियल बीच में से गायब हो जाएगा। आप स्किप ना करें, कंटेंट अच्छे से देखें। कौन कौन सी Books आपको बता रहा हूँ, जीके किससे पढ़ना है, उत्तराखंड किससे पढ़ना है, रीजनिंग किससे पढ़ना है। अगर आप मैथ्स से संबंधित एग्जाम दे रहे हैं तो मैथ्स आपको कौन सी बुक से पढ़नी है, और हिंदी के लिए क्या-क्या है, उत्तराखंड के लिए उसके अलावा भी कई चीज़ें हैं मैं आपको आज बताने वाला हूं। इसके अलावा आप PCS, lower PCS, lower PCS, NT, यहाँ तक कि सेंट्रल यूपीएससी का भी अगर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, मैं उसके संबंध में भी आपको Books आज नोट कराने वाला हूं। प्लीज़ आप अच्छे से धैर्य रख के शांत मन से एकांत में बैठ करके पूरी वीडियो देखें, सुनें और नोट डाउन करते रहें। और वीडियो को इतना शेयर कर दें, इतना शेयर कर दें, खूब वायरल कर दें, ताकि मेरा चैनल जो है खूब वायरल हो जाए। सभी लोग जितने भी प्रिपरेशन वाले हैं सभी को इस वीडियो का फायदा जरूर मिले।
तो दोस्तों ज़्यादा लेट ना करते हुए शुरू करते हैं। हम शुरू करेंगे जीके सामान्य ज्ञान से। जीके सामान्य ज्ञान के लिए हमें कौन सी बुक पढ़नी है? जीके सामान्य ज्ञान के लिए दोस्तों सबसे मस्ट है ल्यूसेंट सामान्य ज्ञान। छोटी सी बुक आती है और ल्यूसेंट सामान्य ज्ञान उसमें टॉपिक वाइज हर चीज़ दिया हुआ है, स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक, खेल तक दिया है, शुरू से इतिहास से लेकर के खेल तक का उसमें सब कुछ दिया हुआ है। उसको आप पढ़ सकते हैं, चैप्टर वाइज आप नोट्स बनाते रहें, पढ़ते रहें, ठीक है। उसके अलावा जीके सामान्य ज्ञान के अलावा जो दूसरी बुक है दोस्तों, ल्यूसेंट ऑब्जेक्टिव, वस्तुनिष्ठ वाली है, मोटी बुक है, उसमें चैप्टर वाइज ऑप्शनल क्वेश्चन दिए हुए हैं, आप पीछे उसकी आंसर की भी दे रखी है। आप ल्यूसेंट थ्योरिकल है उसको आप पढ़ें। उसके बाद आप ऑब्जेक्टिव वाली जो है ल्यूसेंट, उसमें आप टिक मारते रहें, पेंसिल से मारें, पेन का यूज ना करें। Uksssc ले लें, Uttarakhand Police ले लें, UKPSC ले लें, यहाँ तक कि यूपीएससी ले लें, सभी की एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए ल्यूसेंट बहुत अच्छी बुक है। और ल्यूसेंट ऑब्जेक्टिव वाली जो बुक है वो भी बहुत अच्छी है। आप बुक सेलर के पास जा करके ल्यूसेंट थ्योरिकल, सामान्य ज्ञान और ऑब्जेक्टिव, ये Books आप जरूर ले लें। आपको नौकरी की तैयारी हमेशा करनी ही है। अभी मैं सिर्फ इतना बताऊंगा जिससे आप Uttarakhand Police Uksssc की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। Books और भी हैं, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। आप इन Books को पढ़ करके ना Uksssc और UKPSC का एग्जाम आराम से क्रैक कर सकते हैं। अब दूसरी बुक है उत्तराखंड जीके। उत्तराखंड जीके के लिए हमको क्या-क्या पढ़ने की ज़रूरत है बेसिक। दोस्तों उत्तराखंड जीके के लिए सबसे पहले आप बुक सेलर के पास जा करके ले लें उत्तराखंड परीक्षा वाणी। इसमें से दोस्तों 80% क्वेश्चन उत्तराखंड परीक्षा वाणी से पूछे जाते हैं Uksssc और Ukpsc के द्वारा। उत्तराखंड के इतिहास से लेकर के नदी, नाले, पहाड़, चोटी जितने भी हैं दोस्तों, उत्तराखंड में समग्र अध्ययन है। उत्तराखंड एक समग्र अध्ययन करके है, उसमें सब कुछ है। इसके राइटर हैं केसरी नंदन त्रिपाठी। केसरी नंदन त्रिपाठी जी हैं उत्तराखंड परीक्षा वाणी के जो लेखक हैं। आप बुक सेलर के पास जाके वो बुक जरूर ले लें। पढ़ना कैसे है, आप एक रफ कॉपी ले लें, पेन ले लें, आप उस पढ़ते रहें, उसके जो आपको इम्पोर्टेंट लगते हैं उसके नोट्स बनाते रहें, या आप एक हाईलाइटर ले लें, जो आपको परीक्षा वाणी में अच्छा लग रहा है, आने लायक लग रहा है, आपने पुराने पेपर दिए होंगे, उस पेपर के अकॉर्डिंग आपको जो भी इम्पोर्टेंट लग रहे हैं ना उसको हाईलाइट आप करते रहें, उन्हीं को करें और बाद में उन्हीं का रिवीजन करें। उत्तराखंड के लिए दूसरी बुक है उत्तराखंड का इतिहास। इसके लेखक हैं श्री अजय रावत जी। अजय रावत का उत्तराखंड का इतिहास बुक पूरी थ्योरिकल है दोस्तों। आप पढ़ेंगे ना, सबसे पहले तो आप पढ़ते पढ़ते उसको पागल हो जाएंगे। इसलिए हो जाएंगे क्योंकि उसमें पूरी थ्योरी दे रखी है। आप उसको अगर अच्छे से मन से पढ़ेंगे ना, उसमें से कई क्वेश्चन निकलेंगे आपके।
इतने में आपके दस क्वेश्चन निकल जाएंगे, इतना पैराग्राफ आप पढ़ेंगे तो दस क्वेश्चन आपके निकल जाएंगे। तो बहुत अच्छी बुक है, आप उसको पूरा पढ़ें और नोट्स बनाते रहें। अजय रावत उत्तराखंड, बाकी आपको कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है। एक उत्तराखंड वन लाइनर आती है, वो मैं आपको जब आपके एग्जाम नज़दीक होंगे, एक महीना दो महीना अगर एग्जाम का बचा होगा ना, तब मैं आपको उस बुक के बारे में बता दूंगा। आप इतना पढ़ने के बाद ये चीज़ें तीन से चार बार आप परीक्षावाणी और अजय रावत चार से पाँच बार आप इसको रिविजन कर लें, आपको भर्ती होने से कोई रोक ही नहीं सकता है। न्यू संस्करण, जो न्यू संस्करण लेटेस्ट का आया होगा वही लें आप, पुराना मत लें, उसमें से कुछ चीज़ें चेंज होती हैं, इसे नए से नए जो अपडेट वाली बुक है उसको लें। उत्तराखंड के लिए ये बुक सफिशिएंट है, आप ये दो बुक पढ़ लें अच्छे से, आप इसी से एग्जाम क्लियर कर लेंगे। ये अब अगला है, तीसरा है दोस्तों हिंदी। उत्तराखंड में हिंदी पूछी जाती है, Uttarakhand Police में भी बीस से तीस नंबर की हिंदी पूछी ही जाती है। जब हमारे समय में होता था उस समय हंड्रेड नंबर का पेपर होता था, उसमें से तीस नंबर की हिंदी होती थी, बाकी उत्तराखंड होती थी और जीएस होती थी। इसलिए आजकल पच्चीस से तीस नंबर की हिंदी पूछी ही पूछी जाती है। आप उसके लिए हिंदी लुसेंट, हिंदी लुसेंट की बुक न्यू एडिशन आप बुक सेलर के पास जा कर के ले लें। उसमें सभी व्याकरण, पूरी हिंदी व्याकरण है और उसमें लेखक हैं और संधि विच्छेद, मुहावरे, समास और शब्द, प्रत्यय, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, यही पूछे जाते हैं सब कुछ। आप आप बुक ले लेंगे ना, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। एक दिन बुक पकड़ के, मेरे पास बुक पड़ी हुई है, मैं आपको हिंदी अलग अलग बताऊंगा कि हिंदी की कैसे पढ़नी है, जीएस की कैसे पढ़नी है, उत्तराखंड की कैसे पढ़नी है। मैं इसका अलग से आपको वीडियो देने वाला हूँ। तो आप हिंदी लुसेंट न्यू एडिशन की बुक जल्दी से जल्दी खरीद लें, नोट करते रहें और आज ही बुक सेलर के पास जाकर के ये बुक खरीद लें, क्योंकि समय ज़्यादा नहीं बचा है। आपको रिटर्न की अच्छी तैयारी करनी है, क्योंकि कंपटीशन बहुत बढ़ गया है, पूरा स्टेट का कंपटीशन है, इसलिए आपको कहीं ना कहीं एक उच्च दर्जे की आपको मेहनत करने की आवश्यकता है। अब आती है रीजनिंग। दोस्तों रीजनिंग के तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अधिक मैक्सिमम पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। रीजनिंग के लिए आप उपकार या अरिहंत की रीजनिंग की बुक आती है, नज़दीकी बुक सेलर के पास जा कर के आप इसको परचेज कर सकते हैं। ज़्यादा महंगी नहीं है, डेढ़ से दो सौ रुपये की बुक है और आप इसको खरीद लें और प्रैक्टिस करते रहें। इसमें कई टाइप रिलेशन वाले हैं, दर्पण वाले हैं, प्रतिबिंब वाले हैं, कई चीज़ें हैं। इसमें आप जो है ईयर वाले क्वेश्चन आते हैं, बहुत पूछा जाता है ईयर कि इस साल इतने तारीख को ये दिन था तो इत, सन इतने में कौन सा दिन होगा। दोस्तों Uttarakhand Police के पेपर में दो से तीन क्वेश्चन आपको रीजनिंग के मिलेंगे, तो रीजनिंग में अपना ज़्यादा समय बर्बाद ना करें।
ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। आप उत्तराखंड में विशेष अध्ययन करें, जीएस पे करें और हिंदी पे करें, बस। दोस्तों रीजनिंग लेना, अभी उत्तराखंड एसआई का पेपर होने वाला है, उसमें रीजनिंग काफ़ी अच्छी खासी पूछी जाती है। तो आप अरिहंत या उपकार की पब्लिकेशन की आती है रीजनिंग की बुक, आप उसको ले लें और डेली आधा घंटा अपना रीजनिंग को दें। टॉपिक वाइज आधा आधा घंटा पर डे देना है, ज़्यादा नहीं देना है। जिनकी मैथ्स होती है, अच्छी मैथ्स होती है, यूकेएसआई का पेपर वही देते हैं जिनकी मैथ्स अच्छी होती है। आप मैथ्स अगर अच्छी है तो आपकी रीजनिंग भी होगी, तो आप पर डे आधा घंटा रीजनिंग को दें। अब आती है मैथ्स, जो यूकेएसआई का पेपर देने वाले हैं, जिनका फिजिकल हो चुका है, उसका रिटर्न जल्दी ही हो जाएगा। तो दोस्तों मैथ्स के क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, तो आप मैथ्स से प्रिपरेशन के लिए ना आप आर एस अग्रवाल की मैथ्स की बुक आती है, लेखक आप नोट कर लीजिए आर एस अग्रवाल। आप नज़दीकी बुक सेलर के पास जाएंगे, उनसे कहेंगे कि मैथ्स की आर एस अग्रवाल की बुक दे दीजिए, तो काफ़ी अच्छी बुक है, आप उसको ले लें और उससे अध्ययन करते रहें। बाकी यूट्यूब चैनल है ही हैं, आप आपको जहाँ पर समझ में नहीं आता है आप यूट्यूब चैनलों से भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। चलो दोस्तों सब मास्टर हैं, क्योंकि यूट्यूब का ज़माना है, यूट्यूब में दुनिया भर की चीज़ें पड़ी हुई हैं। आजकल टीचर नहीं, टीचर टीचर नहीं रह गया है, शिष्य भी टीचर बन चुका है और टीचरों की कोई आजकल अहमियत नहीं रह गई है जब से यूट्यूब आया है। यूट्यूब में कई अच्छे अच्छे टीचर, ऐसे ऐसे टीचर हैं जो काफ़ी अच्छा ज्ञान दे रहे हैं। यूकेएसआई का पेपर जल्दी ही होने वाला है, आप उसकी भी तैयारी करते रहें। उसके लिए कुछ अच्छी तैयारी की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि 300 मार्क्स का जो है पेपर होता है और तीन घंटे का पेपर होगा, तो आपको अच्छी मेहनत करने की आवश्यकता है। सौ नंबर की हिंदी आएगी, आप हिंदी लुसेंट पूरी चार्ट लें अच्छे से, और बाकी एक से बारह तक की जो हिंदी ग्रामर की बुक्स आती हैं, बच्चे पढ़ते होंगे आपके घरों में, जो जो भी जिस जिसके भी बच्चे हैं एक से बारह तक के, तो उनकी जो हिंदी ग्रामर की बुक है ना, उसको भी आप पढ़ना रट डालें उसको, क्योंकि सौ नंबर की हिंदी है, हिंदी में काफ़ी अच्छे मार्क्स आते हैं दोस्तों। UKPSC काफ़ी अच्छी हिंदी पूछता है, उत्तराखंड काफ़ी अच्छी पूछता है, तो आप मैथ्स में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें। जिस चीज़ में आपकी अच्छी पकड़ है ना, आप उस चीज़ में ज़्यादा समय दें, क्योंकि हिंदी में आपकी अच्छी पकड़ है तो और समय दें उसको, ताकि हिंदी में आपके हंड्रेड में से नाइन्टी फाइव नंबर तो आने ही आने हैं। और उत्तरा उत्तराखंड की आप परीक्षा वाणी, आर एस अग्रवाल और वन लाइनर आती है, आप उसको रट डालें। दूसरा वो UKPSC जो है करंट अफेयर्स भी पूछता है, तो आप ईयरली प्रतियोगिता दर्पण ले लें, प्रतियोगिता दर्पण में भी अध्ययन करें और मासिक प्रतियोगिता दर्पण जो पुराने एक साल के हैं आप पूरा उसको अध्ययन करते रहें। खेल हैं और आर्थिक जगत है, कहीं ना कहीं आपको 10 से 15 क्वेश्चन जो है करंट अफेयर्स के मिलने ही मिलने वाले हैं UKPSC एसआई के पेपर के लिए। आप उसके अकॉर्डिंग तैयारी करना शुरू करें, आपको एसआई बनने से कोई नहीं रोक पाएगा।
एसआई रिटर्न के लिए क्या-क्या पढ़ना है मैं अलग से आपको वीडियो दूंगा। अभी तो ये सब मैराथन वीडियो हो रही है, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा बहुत मैंने इसमें दे दिया है। दोस्तों इन बुक्स के अलावा अगर आपको और अच्छी तैयारी करनी है और अच्छे दर्जे की तैयारी कर लेवल की तैयारी करनी है तो आप एनसीईआरटी संग्रह बुक बुकों का संग्रह होता है, आप वो खरीद लें। एक से बारह तक की किताबें होती हैं, दस से ग्यारह किताबें होती हैं उसमें एनसीईआरटी की। आप एनसीईआरटी समग्र अध्ययन ले लें। आप नज़दीकी बुक सेलर के पास जाएंगे ना, उनसे कहेंगे एनसीईआरटी का आप समग्र अध्ययन दे दीजिए, उसमें सारी किताबें होंगी, वो आपको दे देंगे। ज़्यादा कॉस्टली नहीं होंगी, ढाई से तीन हज़ार तक की आ जाएंगी, आप उनको ले लें। आप उत्तराखंड में UKPSC और पीसीएस, लोअर पीसीएस और नायब तहसीलदार एनटी का जो एग्जाम होता है, यहाँ तक कि यूपीएससी वाले भी दोस्तों उन्हीं से अध्ययन करते हैं, उन्हीं से पढ़ते हैं आप। और इसके लिए आप लाइब्रेरी ज्वाइन कर सकते हैं। लाइब्रेरी में अच्छी अच्छी बुक्स होती हैं, एनसीईआरटी की बुक्स होती हैं, न्यूज़पेपर होते हैं, करंट अफेयर्स की बुकें होती हैं, आप वहाँ जा कर के पढ़ सकते हैं। UKPSC जो एग्जाम कराता है उसमें करंट अफेयर्स काफ़ी संख्या में देता है, तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते रहें, कहाँ क्या हो रहा है, नंबर एक। दूसरा, विगत सिक्स माह के प्रतियोगिता दर्पण, आप वार्षिक वाली, वार्षिक आता है एक, उसको पढ़ लें, उससे बहुत क्वेश्चन आपके फंसने वाले हैं। तो ये बुक्स हैं, आप इनकी तैयारी अच्छे से कर लें। अगर कोई भी आपका अगर कन्फ्यूजन है तो आप मैसेज करके मुझे बता सकते हैं, ये आप सब समस्त आपका हो जाएगा। परीक्षा का एक महीना अगर बचा होगा, एक महीना या पंद्रह बीस दिन जो भी बचेंगे, लास्ट में आपको एक बूस्टर डोज मैं पेपर से पहले और देने वाला हूँ, उसका वीडियो मैं अलग से दूंगा, उसी समय दूंगा। आप कमेंट करके मुझे बताएंगे, मैं तब तक आपके लिए तैयारी करता रहूँगा। दोस्तों अब आप कहेंगे बुक्स पढ़ने कैसे हैं, हमको कितना समय कौन सी बुक में देना है। जो आपका अच्छा सब्जेक्ट है उसमें आप अधिक से अधिक समय देंगे और आप एक एक घंटा, सुबह जैसे एक घंटा आपने हिंदी पढ़ ली, एक घंटा उत्तराखंड पढ़ लिया, एक घंटा जीएस पढ़ लिया, आधा घंटा रीजनिंग पढ़ ली, तो आपको सुबह चार घंटा देने ही देने हैं। सुबह टाइम से उठना है, फिजिकल की तैयारी भी करनी है, आपको बहुत मेहनत मिलने वाली है, बहुत मेहनत करनी है आपने, आप परेशान होने वाले हैं, लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अपने बाजू में जोश रखें और हुनर रखें। ये सोचना है कि अभी नहीं तो कभी नहीं, जो करना है अभी करना है, इसके बाद भर्तियों का कोई पता नहीं है और आप धीरे धीरे ओवर एज भी होते जा रहे हैं। तो दोस्तों बस जुड़ जाइए, अभी करना है। इंसान एक ऐसा प्राणी है जो हर कुछ कर सकता है, क्योंकि इंसान अपने आप में सफिशिएंट है, वो हर कुछ जानता है, सब कुछ इंसान ने ही बनाना है। तो इंसान एक वैज्ञानिक के रूप में आप कह सकते हैं, तो हम जो करना है हमने ही करना है, ये आप समझ लीजिए। हमारे अलावा जो शक्ति हमारे उसमें है ना, वो शक्ति कहीं नहीं है। तो आप क्या नहीं कर सकते हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं। तो हो जाइए तैयार और Books का अध्ययन करना शुरू कर दें। आप अगर अभी से भी पढ़ेंगे ना, आप कंटिन्यू रात दिन एक करेंगे, आपको तीन से चार महीने में आप जो है एग्जाम क्रैक करने वाले हैं, कर लेंगे, ये मेरा विश्वास है। हमने देख रखे हैं, ये नहीं कि चार चार पाँच पाँच साल से तैयारी कर रहे हैं, उनकी तैयारी उतनी आला दर्जे की नहीं होती है, वो धीरे धीरे दीमक की तरह लगे रहते हैं। लेकिन शॉर्ट एग्जाम है, वन डे एग्जाम है, आप जो है तीन महीने की तैयारी करें, अच्छी तैयारी करें, दस दस बारह बारह घंटे पढ़ें, आपको कोई नहीं रोक सकता। आप Books पढ़ने का शेड्यूल बना लें, अगर नहीं बना सकते हैं तो आप कमेंट करके मुझे बताएंगे, मैं आपको शेड्यूल बना के दूंगा कि आपको कैसे कैसे पढ़ना है। लेकिन मैं बताऊंगा, करना आपको है, पढ़ना आपको है। UKPSC के लिए आप करंट अफेयर्स से जरूर पढ़ें दोस्तों, क्योंकि Uksssc, UKPSC current affairs बहुत पूछता है, ठीक है। आप करंट अफेयर्स को नज़रअंदाज ना करें। जिसका UKPSC का पेपर होने वाला है, जो उसकी तैयारी कर रहा है, तो आपको करंट अफेयर्स पढ़ना बहुत ज़रूरी है। एक साल पहले तक का करंट अफेयर्स आपको पढ़ना है, क्योंकि बहुत क्वेश्चन पूछता है पुराने। जैसे पेपर नज़दीक आते रहेंगे, आपको मैं और Books बताऊंगा जो आपकी मेमोरी को ना अपडेट रखेंगे, वो वाली Books बताऊंगा, उसको अभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप थ्योरिकल पढ़ें, नोट्स बनाएं और उन नोट्सों को रिवाइज हफ्ते हफ्ते में करते रहें, ताकि आपकी मेमोरी जो है सक्रिय बने रहेगी, आपके दिमाग में जो आप पढ़ते रहेंगे वो बना रहेगा। नहीं तो आप आगे का पढ़ते जाएंगे, पीछे का भूलते जाएंगे। तो उसको हफ्ते हफ्ते में संडे को रिवाइज करते रहें। तो कैसा लगा आज का ब्लॉग? अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। अब मैं मिलूंगा नेक्स्ट इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप जो जो मैंने बता रखा है उसको नोट जरूर कर लें, फॉलो करें।